जय हिंद साथियों, स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel teaching with Anand Chauhan में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए एसएससी जीडी भर्ती 2022 के दोस्तों जीके जीएस का शानदार प्रैक्टिस सेट। इस प्रैक्टिस सेट में दोस्तों आपको मिलने वाले हैं टॉप 25 प्रश्न, टॉप 25 जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों विद सॉल्यूशन के दोस्तों इस वीडियो में आपको सामने लेकर आया हूं। भूल कर भी दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट को मिस मत करना और एग्जाम से पहले दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट के इस वीडियो को दोस्तों जरूर पढ़कर जाना। और दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट में दोस्तों जो भी आपको टॉप 25 क्वेश्चन देखने को मिले तो उसके दोस्तों अपने कॉपी में नोट्स बना लेना और साथ में दोस्तों इस वीडियो का स्क्रीनशॉट भी लेते रहना। तो दोस्तों आज की हमारी दोस्तों क्लास ये दोस्तों इसका पार्ट सेवन है। अभी तक दोस्तों आपको बता दें कि हमारी दोस्तों जो क्लास हुई है वो अभी तक दोस्तों ऑलरेडी छः क्लासें हो चुकी हैं। हालांकि दोस्तों उसमें जीके के भंडारे की भी क्लासेस शामिल है, वो भी आपके ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम है। और दोस्तों ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम दोस्तों प्रैक्टिस सेट भी दोस्तों उसमें वीडियो में पड़े हैं प्लेलिस्ट में, वो सभी वीडियो आपके दोस्तों कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ही इंपॉर्टेंट है। और इसी क्रम में दोस्तों हमने आप लोगों की नई सीरीज स्टार्ट कर दी है एसएससी जीडी भर्ती 2022 के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न विद सॉल्यूशन के दोस्तों इसमें मिलेगा। तो बहुत ही ज़्यादा दोस्तों शानदार प्रैक्टिस सेट है। एक बार दोस्तों आप इस वीडियो को जरूर देखना, एक बार इसको वीडियो को देखना और इसके दोस्तों क्वेश्चन का लेवल देखना कि इसमें दोस्तों आपके एग्जाम में दोस्तों कैसे क्वेश्चन बनते हैं। तो इस टॉपिक में दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो रहने वाला है। तो वीडियो को शुरू से दोस्तों कंप्लीट जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करना और कमेंट में जरूर बताना दोस्तों कि आप लोगों को ये क्लास दोस्तों कैसी लगी है। और डेली दोस्तों ऐसा ही प्रैक्टिस सेट पाने के लिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों आते हैं अपने टॉपिक पर। आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के सामने ये रहा और क्वेश्चन को दोस्तों पढ़ेंगे और सभी कैंडिडेट आंसर करेंगे। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कर भारतीय राज्यों का राजस्व का स्रोत नहीं है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन दिया गया है भू राजस्व, ऑप्शन बी दिया है मोटर वाहन कर, ऑप्शन सी मनोरंजन कर, ऑप्शन डी निगम कर, कंपनी कर। तो बताएंगे सभी प्यारे दोस्त इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो दोस्तों भारतीय राजस्वों को राजस्व का स्रोत नहीं है, तो इसका दोस्तों सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन डी नगर निगम कर, कंपनी कर। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा ऑप्शन डी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहने वाला है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, मांग अनुदान कब बन जाती है? आपके विकल्प हैं जब मांग का प्रस्ताव रखा जाए, ऑप्शन बी दिया है मांग पर चर्चा समाप्त हो जाने के बाद, ऑप्शन सी मांग स्वीकार हो जाने के बाद, ऑप्शन डी बजट अधिवेशन समाप्त हो जाने के बाद। तो आंसर करेंगे सभी प्यारे दोस्त। दोस्तों जब भी आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है कि मांग अनुदान कब बन जाती है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मांग स्वीकार हो जाने के बाद। ऑप्शन सी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मांग स्वीकार हो जाने के बाद दोस्तों आपकी मांग अनुदान बन जाती है। तो दोस्तों इसमें कुछ सॉल्यूशन दिया गया है, मांग स्वीकार हो जाने के बाद। आपने दोस्तों आपका ऑप्शन सी है कि मांग स्वीकार हो जाने के बाद। दोस्तों इसमें आपके दो नोट दिए गए, इनको ध्यान से पढ़िएगा। पहला नोट दोस्तों इसमें दिया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 275 में, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 275 में अनुदान का उल्लेख है। यदि आपके दोस्तों एग्जाम में ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि अनुदान का उल्लेख भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में मिलता है, तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा आर्टिकल 275 में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में ये भी बन सकता है कि अनुदान किसके द्वारा किया जाता है, केंद्र सरकार द्वारा, मुख्यमंत्री द्वारा या राष्ट्रपति द्वारा या लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। तो दोस्तों याद रखिएगा राज्यों का जो अनुदान करता है वो दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। याद रखना दोस्तों, ये दोनों आपको नोट अपनी कॉपी में नोट कर लेना है दोस्तों, और इन दोनों क्वेश्चनों को याद रखिएगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 275 में राज्यों के अनुदान का उल्लेख मिलता है और राज्यों का अनुदान दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने रहा, न्यायपालिका को संविधान का संरक्षण कौन बनाता है? आपके दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं स्वतंत्रता, सेवा की शर्तें, वेतन या दोस्तों न्यायिक समीक्षा। तो बताएंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि न्यायपालिका को संविधान का संरक्षण कौन बनाता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, न्यायिक समीक्षा। न्यायिक समीक्षा न्यायपालिका को संविधान का संरक्षण बनाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चार, टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है? दोस्तों एक टुंड्रा प्रदेश है, वहाँ की दोस्तों जलवायु का आपसे दूसरा नाम पूछा गया है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं आई यूनितापाई, शुष्क मध्यतापाई, आई मध्यतापाई या दोस्तों ध्रुवीय जलवायु। सीधी सी बात है दोस्तों कि आपसे पूछा है जलवायु का नाम, तो आपका ऑप्शन डी दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्रुवीय जलवायु टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दोस्तों सेकंड नाम है ध्रुवीय जलवायु। दोस्तों इसके आपके दो नोट दिए गए हैं, इनको अपनी कॉपी में नोट कर लेना दोस्तों। आपको दोस्तों एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको इस क्वेश्चन के बाद जो आपको दोस्तों डिसिप्लिन करके दोस्तों बताया जाता है, व्याख्या करके बताया जाता है, उसमें दोस्तों जो क्वेश्चन बनते हैं उनको दोस्तों जरूर इंपॉर्टेंट लगा लेना इन दोनों पॉइंटों को। टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है दोस्तों? ध्रुवीय जलवायु। अगला नोट कर लेना, यह जलवायु दोस्तों छाछठ से नब्बे अक्षांश के मध्य स्थित होता है। आपसे दोस्तों ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है कि टुंड्रा प्रकार की ध्रुवीय जलवायु का अक्षांश कितने डिग्री मध्य स्थित रहता है। तो याद रखिएगा दोस्तों आपका छाछठ से नब्बे अंश दोस्तों रहता है। याद रखिएगा छाछठ से नब्बे अक्षांश के मध्य स्थित रहता है। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों के सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर पाँच, किसने कहा था संसदीय प्रणाली सरकार का दैनिक मूल्यांकन भी उपलब्ध कराती है? किसने कहा था संसदीय प्रणाली सरकार का दैनिक मूल्यांकन भी उपलब्ध कराती है और आवधिक भी? आपके दोस्तों ऑप्शन दिए गए हैं। Option A doctor Bhimrao Ambedkar, option B Shri B N Rao, option C Shri Jawaharlal Nehru, option D doctor Rajendra Prasad. तो बताएंगे सभी प्यारे दोस्त, संसदीय प्रणाली सरकार का दैनिक मूल्यांकन भी उपलब्ध कराती है और आवधिक भी। तो यह दोस्तों कथन किसने कहा था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका हो जाएगा option A, option A doctor Bhimrao Ambedkar. किसने कहा था दोस्तों? Option A doctor Bhimrao Ambedkar ने कहा था। ऑप्शन ए दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसमें भी दोस्तों आपको कुछ व्याख्या दी गई है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि संसदीय प्रणाली सरकार का दैनिक मूल्यांकन भी उपलब्ध कराता है और आवधिक भी। सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका यहाँ से दोस्तों ये बनता है, नोट टू में दिया गया है कि डॉक्टर अंबेडकर ने डॉक्टर अंबेडकर को उनतीस अगस्त उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया। ये क्वेश्चन को दोस्तों नोट कर लेना आप सभी प्यारे दोस्त अपनी कॉपी में कि डॉक्टर अंबेडकर को उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया। जस्ट अपोजिट क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन है, तो याद रखिएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अपोजिट क्वेश्चन दूसरा भी बन सकता है कि प्रारूप समिति का अध्यक्ष कब और किसे बनाया गया, तो याद रखिएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है क्वेश्चन नंबर छः, भारत का अंतिम अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन था? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आंसर करेंगे सभी प्यारे दोस्त। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Option A Sir Stafford Cripps, option B Lord Mountbatten, option C C Rajagopalachari, option D Sir Clement Attlee. तो आंसर करेंगे सभी प्यारे दोस्त, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल पूछा जा रहा है तो इसका बताएंगे सही जवाब क्या हो जाएगा। तो दोस्तों भारत का अंतिम अंग्रेज गवर्नर जनरल पूछा गया है तो आपका ऑप्शन भी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन दोस्तों भारत का अंतिम अंग्रेज गवर्नर जनरल था। यदि दोस्तों आपसे पूछा जाए भारत का अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल, तब दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। क्या हो जाएगा दोस्तों? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। तो ये दो क्वेश्चन पर दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। आपके एग्जाम में दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनते हैं, चाहे आपका दोस्तों अपर लेवल का एग्जाम हो चाहे लो लेवल का, ये एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनते ही हैं। तो दोस्तों इन क्वेश्चन में दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भारत का अंतिम अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन था, तो लोग दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन रटे होते हैं तो वही कर देते हैं। और ये भी क्वेश्चन पर दोस्तों काफ़ी लोग ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, इसमें भी दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन करते हैं, जबकि दोस्तों आपको लॉर्ड माउंटबेटन का ऑप्शन भी मिलता है। तो याद रखिएगा दोस्तों आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। भारत का अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल पूछा जाए तब आपका आंसर होना चाहिए सी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। यदि आपसे अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल ना पूछकर अंग्रेज अंतिम गवर्नर जनरल पूछा जाए तब आपको दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन को बताना है। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, मानव शरीर में भारी मात्रा में आसवन जल डालने से लाल रक्त कोशिकाएं सिकुड़ जाती हैं, नई कोशिकाएं उत्पादित करती हैं, सूजती और फूट जाती हैं, ज़्यादा ऑक्सीजन ले जाती हैं। तो इसका दोस्तों सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताएंगे आप सभी प्यारे दोस्त। और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लग रही हो, यदि आपको लगता है कि यहाँ से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में दोस्तों फंसने वाले हैं, और बिल्कुल दोस्तों आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ, यदि दोस्तों आपने इस प्रैक्टिस सेट से जुड़े रहे और आपने इस वीडियो को कंप्लीट देख लिया तो हंड्रेड परसेंट है दोस्तों कि यहाँ से आपको काफ़ी क्वेश्चन आपके SSC GD exam में हंड्रेड परसेंट दोस्तों मिलने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा शानदार प्रैक्टिस सेट है और ये इस ट्यूब पर दोस्तों आपसे ऐसे क्वेश्चन दोस्तों अक्सर एग्जाम में यहाँ से बनते ही हैं। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी सूजती और फूट जाती हैं। जो दोस्तों आप मानव शरीर में भारी मात्रा में आसवन जल डालने से दोस्तों लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, ये दोस्तों जिसको बोलते हैं रेड ब्लड सर्कुलेशन, ये दोस्तों सूजती हैं और फूट जाती हैं। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में दोस्तों व्याख्या कर लेते हैं। इसमें दोस्तों आपको पांच नोट दिए गए हैं, ये पांच नोट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये पांचों नोट दोस्तों अपनी कॉपी में और अपने मस्तिष्क में दोस्तों छाप लेना। पहला नोट दोस्तों इसमें दिया गया है, मानव शरीर में भारी मात्रा में आसवन जल डालने से लाल रक्तिकाएं कैसी हो जाती हैं, सूजती और फूट जाती हैं। ये तो दोस्तों आपके क्वेश्चन में ही पूछा गया था। अगला नोट दोस्तों आपको करना है, रक्त एक संयोजी ऊतक है। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। पूछा गया है कि दोस्तों ब्लड क्या है, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ब्लड क्या है, तो दोस्तों आपको बताना यह एक संयोजी ऊतक है। अगला दोस्तों नोट दिया गया है कि लाल रक्त कोशिकाओं में दोस्तों क्या पाया जाता है, हीमोग्लोबिन, जिसके कारण दोस्तों हमारे शरीर का दोस्तों रक्त लाल होता है। किसके कारण होता है दोस्तों, हीमोग्लोबिन के कारण। अगला है दोस्तों हीमोग्लोबिन एक दोस्तों प्रोटीन है। आपको दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि रक्त में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो दोस्तों रक्त में आपकी हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है। अगला नोट आपको करना है दोस्तों, सबसे बड़ी आरबीसी हाथी में और सबसे छोटी आरबीसी कस्तूरी हिरण में पाई जाती है।
ये क्वेश्चन दोस्तों आपका नया है और आपके एग्जाम में दोस्तों हंड्रेड परसेंट बनने वाला है, तो इस क्वेश्चन को दोस्तों याद कर लीजिएगा। सबसे बड़ी आरबीसी किसकी होती है? तो आपका दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हाथी। यदि आपसे पूछा जाए कि सबसे छोटी आरबीसी किसकी होती है तो याद रखिएगा वो होती है आपकी कस्तूरी हिरण की। तो ये दोस्तों जितने भी आपको दोस्तों डिसिप्लिन करके दोस्तों आपसे जितने भी क्वेश्चन इसमें बोले जाते हैं नोट करके, तो इन सभी क्वेश्चनों को अपने कॉपी में जरूर नोट करते जाइएगा, साथ में इसका स्क्रीनशॉट भी लेते रहिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों के लिए प्रश्न नंबर आठ, नाभिकीय रिएक्टर में इस्तेमाल किया जाने वाला ईंधन कौन सा है? आपके विकल्प दिए गए हैं हाइड्रोजन, तरल नाइट्रोजन, यूरेनियम, कार्बन, आइसोटोप। जल्दी से बताएंगे दोस्तों नाभिकीय रिएक्टरों में दोस्तों क्या इस्तेमाल करने वाला ईंधन का नाम बताएंगे, जल्दी से आंसर करेंगे सभी प्यारे दोस्त। तो दोस्तों नाभिकीय रिएक्टर में इस्तेमाल किए जाने वाला ईंधन है दोस्तों आपका यूरेनियम। ऑप्शन सी दोस्तों यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ, रिक्त स्थान के बने से संग्रहित रक्त भूरा हो जाता है। आपके ऑप्शन दिए हैं दोस्तों हेमपोर्थिन, मीथेमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। तो दोस्तों आपको बता दें कि हीमोग्लोबिन के कारण दोस्तों क्या होता है, आपका दोस्तों जो ब्लड होता है वो दोस्तों रेड होता है लेकिन भूरा नहीं होता। तो ऑप्शन सी दोस्तों आपका गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका राइट आंसर रहने वाला वो है आपका मीथेमोग्लोबिन, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मीथेमोग्लोबिन के कारण दोस्तों रक्त जो है वो भूरा हो जाता है। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का प्रकाश सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? आपके विकल्प दिए हैं नीला, हरा, पीला, लाल। तो जल्दी से दोस्तों सभी पर तो इसका राइट आंसर बताएंगे प्रश्न नंबर दस। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दोस्तों सबसे अधिक प्रभावशाली होता है वो होता है आपका लाल प्रकाश, ऑप्शन डी। ऑप्शन डी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न नंबर ग्यारह, टीकाकरण रोगों की रोकथाम में मदद करता है क्योंकि यह विकल्प है बीमारी फैलाने वाले जीवाणुओं को मारता है, शरीर में प्रतिरोधक शक्ति पैदा करता है, जीवाणुओं के संपर्क से बचाता है, बीमारी फैलाने वाले जीवाणुओं को सक्रिय करता है। तो याद आएंगे सभी पर दोस्तों टीकाकरण रोगों की रोकथाम में मदद करता है। क्या मदद करता है? तो दोस्तों याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, शरीर में दोस्तों प्रतिरोधक शक्ति को पैदा करता है। टीकाकरण दोस्तों जो होता है, जो टीका लगाया जाता है उससे दोस्तों हमारे शरीर में प्रतिरोधक शक्ति मिलती है, प्रतिरोधक शक्ति को पैदा करता है। अगला प्रश्न नंबर बारह दिया गया है दोस्तों, यदि आप गोलकुंडा किला को देखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको जाना पड़ेगा? तो ये आपको दोस्तों इस क्वेश्चन को देखने से ऐसा लग रहा होगा कि एग्जामिनर ने दोस्तों क्वेश्चन को कितना घुमाया है। एग्जामिनर चाहता तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन सीधा भी पूछ सकता था कि गोलकुंडा किला, गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है, सीधा सा क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ सकता था। लेकिन दोस्तों आपने खुद समझ सकते हैं कि इस बार परीक्षा का पैटर्न दोस्तों कितना चेंज हो गया है, क्योंकि आपकी बार आपके दोस्तों एसएससी जीडी के एग्जाम में आपके जीके जीएस को दोस्तों 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि दोस्तों 40 नंबर के होंगे। लेकिन दोस्तों हम आपको डेली प्रैक्टिस सेट में दोस्तों आपको 25 प्रश्न करवाएंगे, टोटल 25। हम आपसे 20 प्लस 5 यानी कि दोस्तों 5 प्रश्न आपसे ज़्यादा करवाएंगे, यानी कि दोस्तों पूरा 50 नंबर का पेपर हम आपको दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट में करवाएंगे। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि एग्जामिनर ने क्वेश्चन को कितना घुमाया है और कैसे कैसे आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनते हैं। तो आपसे सिंपली क्वेश्चन पूछा गया है कि गोलकुंडा दोस्तों आपका किस राज्य में स्थित है और बाकी की सब बातों को दोस्तों उसने बढ़ा चढ़ा के लिख दिया है। तो आप बता सकते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, बिहार। तो दोस्तों आपका जो गोलकुंडा है ये आपका दोस्तों आंध्र प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन सी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसमें दोस्तों कुछ आपके चार इंपॉर्टेंट नोट करके आपको लिखना है कि गोलकुंडा देखने के लिए दोस्तों आपको कहाँ पर जाना होगा, आंध्र प्रदेश में जाना होगा। यानी सीधी सी बात है दोस्तों आपका गोल गोलकुंडा किला जो है ये दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। नोट कर नंबर दो, गोलकुंडा किला का निर्माण दोस्तों आपका चौदहवीं शताब्दी में काकतीय के वारंगल राजा के द्वारा किया गया था। आपसे दोस्तों हिस्ट्री में अपोजिट क्वेश्चन बन सकता है कि गोलकुंडा का किले का निर्माण कौन सी शताब्दी में हुआ था, बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं। तो आपका जवाब हो जाएगा दोस्तों चौदहवीं शताब्दी में। तो किसके द्वारा किया गया था? काकतीय वंश के वारंगल राजा के द्वारा। अगला है नोट, गोलकुंडा में गोल गुंबद का निर्माण कुली कुतुब शाह ने किया था दोस्तों। गोल गुंबद दोस्तों आपकी कहाँ पर है? बीजापुर में पड़ती है, जो कि दोस्तों इसका निर्माण कुली कुतुब शाह ने किया था। नोट नंबर फोर, गोलकुंडा को सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में औरंगजेब ने जीत लिया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोलकुंडा को किसने जीता, तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों औरंगजेब ने गोलकुंडा को सोलह सौ सतासी ईस्वी में जीत लिया था। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, भारतवर्ष का सबसे बड़ा सभा भवन श्री षणमुखानंद हॉल कहाँ पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु। बताएंगे सभी प्यारे दोस्त इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों भारतवर्ष का सबसे बड़ा भवन श्री षणमुखानंद सर श्री षणमुखानंद हॉल आपका दोस्तों ये मुंबई में स्थित है, आपका मुंबई में स्थित है। आपका ऑप्शन बी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आपको दोस्तों इसमें दो नोट पॉइंट दिए गए हैं जिसको आपको अपनी कॉपी में दोस्तों नोट करना है। पहला नोट करना है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा भवन श्री षणमुखानंद हॉल आपका दोस्तों मुंबई में स्थित है। दूसरा है दोस्तों श्री षणमुखानंद हॉल का निर्माण, याद रखिएगा दोस्तों श्री षणमुखानंद हॉल का निर्माण दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको नोट कर लेना और आपको मुंबई में स्थित है।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह, किस पेशवा को नाना साहेब के नाम से भी जाना जाता है? तो जल्दी से बताएंगे नाना साहेब के नाम से किसे जाना जाता है? बाजीराव, बालाजी बाजीराव, माधव नारायण राव या दोस्तों बाजीराव। यहाँ पे दोस्तों आपको दो क्वेश्चन सेम क्वेश्चन देखने को मिलते होंगे, तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन को कट कर देना है, चाहे आप ए को कट कर दें चाहे डी को कर दें। आपके दोस्तों पास तीन ऑप्शन है, तो आपको तीन ऑप्शनों में से दोस्तों बताना है कि कौन सा इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आपका ऑप्शन बी बालाजी बाजूराव को, बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता था। ऑप्शन बी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें भी दोस्तों आपको तीन पॉइंट नोट करने हैं जो कि जो आपके एग्जाम में दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। बालाजी दोस्तों बाजीराव को दोस्तों पेशवा के नाना साहेब के नाम से भी जाना जाता है। नोट नंबर दो, बालाजी बाजीराव पेशवा के क्रम में दोस्तों तीसरे पेशवा थे। यदि आपसे पूछा जाए कि बालाजी बाजीराव का पेशवा क्रम कौन सा है तो आपका आंसर होना चाहिए दोस्तों तीसरा। अगला है दोस्तों बालाजी बाजीराव का कार्यकाल। तो बालाजी बाजीराव का कार्यकाल दोस्तों 1740 ईस्वी से 1761 ईस्वी तक था। कब से कब तक दोस्तों याद रखिएगा, इनका कार्यकाल 1740 से 1761 ईस्वी तक था। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 15। दोस्तों आपके कोई भी एग्जाम हो, दोस्तों आपके एग्जाम में दोस्तों एक मुद्रा 100% पूछी जाती है। आपसे इसमें पूछा गया है कि जर्मनी में प्रयोग की जाने वाली मुद्रा कौन सी है? पेसो, डॉलर, यूरो या दोस्तों येन। यहाँ पर दोस्तों आपका चैन दिया गया पर चैन नहीं है दोस्तों, यहाँ पर आपका दोस्तों थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, इसको दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपका चैन नहीं होगा, यहाँ पर दोस्तों आपका है येन। बताएंगे दोस्त सभी प्यारे दोस्त इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, पेसो, डॉलर, यूरो या आपका एन। जर्मनी की दोस्तों आपसे मुद्रा पूछी गई है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यूरो। जर्मनी में दोस्तों यूरो मुद्रा चलती है। इसमें भी दोस्तों आपको तीन पॉइंट दिए गए हैं जो कि आपको मुद्राएं दी गई हैं, इनको आपको याद रखना है दोस्तों। पहला दिया है कि जर्मनी में प्रयोग की जाने वाली मुद्रा कौन सी है दोस्तों, यूरो है। येन दोस्तों कहाँ की मुद्रा है, जापान की है। यूरो यूरोपियन संघ के सभी देशों में प्रयोग की जाने वाली मुद्रा है। दोस्तों जो यूरो मुद्रा है ये यूरोपियन संघ के जितने भी देश आते हैं उनमें सभी में दोस्तों इस ये यूरो मुद्रा दोस्तों चलती है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 16, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? दोस्तों आपसे पूछा है कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूरोप। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप दोस्तों विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यदि दोस्तों आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा महाद्वीप, तब जाके दोस्तों आपका ऑप्शन ए चुनना था एशिया महाद्वीप, लेकिन दोस्तों आपसे पूछा है दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप। अगला प्रश्न है दोस्तों, और आपको दोस्तों इसमें 3-4 पॉइंट आपको नोट करना है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप दोस्तों है आपका अफ्रीका।
अफ्रीका महाद्वीप विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। एशिया दोस्तों विश्व का, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, विश्व का सबसे बड़ा बड़ा महाद्वीप क्षेत्रफल और आबादी में दोस्तों आपका एशिया आता है। और ऑस्ट्रेलिया जो है दोस्तों आपका सबसे छोटा महाद्वीप है, जो दोस्तों नई दुनिया उत्तरी अमेरिका दोस्तों महादेश को कहा जाता है। इसमें दोस्तों नोट फोर दिया गया है, पक्षियों का महाद्वीप दक्षिणी अमेरिका को कहा जाता है, जिसे दोस्तों प्यासी भूमि का देश ऑस्ट्रेलिया को कहा है। और दोस्तों आपको बता दें कि दोस्तों रेड इंडियन रेड इंडियन दोस्तों जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? तो दोस्तों इसका भी जवाब है आपका उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है रेड इंडियन जाति। ये आपका दोस्तों एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अगला प्रश्न नंबर सत्रह, गांधी जी ने अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अधिवेशन की अध्यक्षता कब की? तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस, तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस या दोस्तों तेईस सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस को। तो दोस्तों याद रखिएगा, गांधी जी ने अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी अधिवेशन की अध्यक्षता तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को की थी। आपका दोस्तों ऑप्शन बी दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दोस्तों अठारह। प्रश्न नंबर दोस्तों अठारह दिया गया है कि कौन सा अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है? कौन सा अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है? राजनीतिक पुनरीक्षण, न्यायिक पुनरीक्षण, कानूनी पुनरीक्षण या इनमें से सभी। उम्मीद है दोस्तों आप सभी प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब जरूर देंगे। तो आपका दोस्तों ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इनमें से सभी दोस्तों आपके राइट आंसर हो जाएंगे। राजनीतिक दोस्तों पुनरीक्षण भी दोस्तों इसमें मिलता है और शामिल है राजनीतिक पुनरीक्षण, और दोस्तों आपका ऑप्शन भी दिया है न्यायिक पुनरीक्षण और दोस्तों कानूनी परीक्षण। ये दोस्तों तीनों दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दोस्तों उन्नीस, बेट फ्रेड विश्व स्नूकर चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस को किसने जीता? दो हज़ार बीस को किसने जीता? रीनो ओसुलिवान, कायरेन विल्सन ने, एनिवर्सरी ग्रांड प्रिक्स ने या दोस्तों लुइस हैमिल्टन ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके SSC GD के एग्जाम में जरूर बनेगा। तो बताएंगे दोस्तों इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो दोस्तों ब्रेड फ्रेड विश्व स्नूकर चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस का खिताब रोनी ओसुलिवान ने अपने नाम किया है। रोनी ओसुलिवान ने ब्रेड फ्रेड विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब दो हज़ार बीस का जीता है। अगला है दोस्तों most important question, border security force BSF के नए महानिदेशक किसे बनाया गया है? आपके विकल्प हैं राकेश अस्थाना, कर्नल कृष्ण कुमार, मरियप्पन थंगवेलु, गौरव खन्ना। तो दोस्तों बीएसएफ का नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन ए राकेश अस्थाना। राकेश अस्थाना को बीएसएफ का दोस्तों नया महानिदेशक बनाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को दो हज़ार बीस में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। युवराज सिंह, विराट कोहली, धोनी, रोहित शर्मा। तो दोस्तों 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किस क्रिकेटर को दिया गया है? तो आपका ऑप्शन डी दोस्तों रोहित शर्मा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। रोहित शर्मा को 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है 22 नंबर दिया गया है, भारत ने पहली बार भारी वजन वाला टॉरपीडो को नवंबर 2020 में लॉन्च किया, उसका नाम क्या है? दोस्तों आप देखते हैं कि क्वेश्चन करंट में किस टाइप से पूछा जा रहा है कि भारत ने पहली बार भारी वजन वाला टॉरपीडो को नवंबर 2020 में लॉन्च किया, यानी कि दोस्तों आपके 2020 और 2021 तक के भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बन सकते हैं। ऑप्शन है पिनाक, वरुणास्त्र, रुद्रम, वायु। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर हो जाएगा वरुणास्त्र। ऑप्शन बी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वरुणास्त्र। दोस्तों भारत में पहली बार वजन वाला टारपीडो है, इसे दोस्तों नवंबर 2020 में लॉन्च किया गया। प्रश्न नंबर 23, किस भारतीय खिलाड़ी को कर्नाटक सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? विकल्प है विराट कोहली, के एल राहुल, शिखर धवन, रोहित शर्मा। तो आप सभी को पता है दोस्तों कर्नाटक सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित करने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन है? के एल राहुल। ऑप्शन बी दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। के एल राहुल को कर्नाटक सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न नंबर 24, किस स्थान पर विवेकानंद स्मारक स्थित है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आप लोग इसका सही जवाब जरूर देंगे। विवेकानंद स्मारक कहाँ पर स्थित है? मुंबई, त्रिवेंद्रम, पांडिचेरी, कन्याकुमारी। तो यहाँ पे दोस्तों आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कन्याकुमारी। कन्याकुमारी में दोस्तों विवेकानंद स्मारक स्थित है। आपको दोस्तों इसमें भी तीन पॉइंट आपको नोट करने हैं। पहला नोट दिया गया है कि कन्याकुमारी स्वामी विवेकानंद का दोस्तों स्मारक है। याद रखिएगा कन्याकुमारी में किसका स्मारक है, ये भी आपसे अपोजिट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपका जवाब होना चाहिए स्वामी विवेकानंद का। स्वामी विवेकानंद ने दोस्तों किसकी स्थापना की थी? बेलूर मठ की। और कब की थी दोस्तों? अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने बेलूर मठ की स्थापना की थी। अगला नोट दोस्तों आपको करना है, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की भी स्थापना की थी और कब की थी? ये भी दोस्तों इन्होंने अठारह सौ सतासी ईस्वी में की थी। तो दोस्तों अठारह सौ सतासी ईस्वी में बेलूर मठ और रामकृष्ण मिशन इन दोनों की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। और दोस्तों इसी क्रम में हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रमुख बंदरगाहों में से कौन प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? मुंबई, कोचीन, मार्मागोवा या दोस्तों पारादीप। तो जल्दी से बताएंगे सभी पर, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों भारतीय प्रमुख बंदरगाहों में से प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पारादीप। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें आपको दोस्तों चार पॉइंट दिए गए हैं जो कि दोस्तों आपको नोट करना है। पारादीप दोस्तों ये पारादीप जो है ये एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। पारादीप दोस्तों एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। और ये पारादीप दोस्तों अपोजिट क्वेश्चन पूछा जाता है कि पारादीप बंदरगाह कहाँ पर स्थित है, तो दोस्तों आपका जवाब हो जाएगा ओडिशा में। आपसे पूछा जाए दोस्तों मार्मा गोवा बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका दोस्तों गोवा में स्थित है। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है आपका मुंबई में स्थित है। और आपको बता दें इस क्वेश्चन को याद करने का तरीका, मारमा गोवा जब भी आपसे पूछा जाए, इसकी दोस्तों ये ट्रिक है, क्योंकि दोस्तों लास्ट में दोस्तों गोवा आ रहा है तो मारमा गोवा, तो आप सीधा बता सकते हैं कि मारमा गोवा दोस्तों आपका गोवा में स्थित है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम में दोस्तों ऐसे ही प्रश्न बनते हैं। तो ये दोस्तों प्रैक्टिस सेट दोस्तों बहुत ही शानदार था आप लोगों के लिए। और ये प्रैक्टिस सेट आप लोगों को दोस्तों कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही प्रैक्टिस सेट यदि आप दोस्तों डेली लेना चाहते हैं तो आप दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लेना। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है, और अपने दोस्तों दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले प्रैक्टिस सेट में ऐसे ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ में। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।